जब दुनिया के एक हिस्से में युद्ध चल रहा हो, पूरे विश्व में सप्लाई चेन बाधित होने से खाद्यान्न का संकट उत्पन्न हो गया हो, तब एक देश आगे आता है और विश्व के सबसे शक्तिशाली राष्ट्र से कहता है कि हम दुनिया की भूख मिटाने को तैयार हैं। जी हाँ, उस राष्ट्र का नाम है भारत। मौका था मोदी और joe biden के वर्चुअल मीट का। दोनों ही देशों के मुखियाओं की रूस ukraine युद्ध के दौरान ये पहली वर्चुअल मीट थी। मोदी और बाइडेन के बीच रूस ukraine युद्ध, ऊंचा हिंद प्रशांत क्षेत्र में रणनीतिक साझेदारी और ऊर्जा जैसे कई मुद्दों पर बातचीत हुई है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति बाइडेन के समक्ष प्रस्ताव रखा, भारत ने वसुदेव कुटुंबकम की धारणा में विश्वास रखने वाला देश है। भारत के लिए वो संपूर्ण पृथ्वी ही उसका परिवार है। इसी अवधारणा को सार्थक करते हुए pm modi ने कहा है कि अगर wto इजाजत देता है तो हम पूरे विश्व को भोजन देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि विश्व के एक हिस्से में युद्ध चल रहा है और इससे विश्व के अन्य देश खरीदारी नहीं कर पा रहे हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि हम कल से ही आपूर्ति शुरू कर सकते हैं। ये बातें पीएम ने बाइडेन से कही। सोचिए, ये वही देश है जब उन्नीस सौ सत्तर के दशक में विश्व के अग्रणी उत्पादक देशों से खाद्यान्न का आयात करता था, तब भारत के पास खाद्यान्न का आयात करने के लिए जरूरी विदेशी मुद्रा भंडार नहीं था। और आज ठीक पचास वर्ष बाद आज भारत पूरे विश्व को खाद्यान्न सप्लाई करने की बात कर रहा है। यही है आत्मनिर्भर भारत की पहचान और यही है इक्कीसवीं सदी का भारत जो विश्व पटल पर दुनिया का नेतृत्व करने को तैयार है। भारत विश्व में जब जब संकट आया तब तब संकट मोचन की भूमिका अदा की। वर्तमान में भारत sri lanka को खाद्यान्न की सप्लाई कर रहा है, जबकि sri lanka वर्तमान में भयंकर खाद्यान्न संकट से जूझ रहा है। उसके अतिरिक्त भारत ने इससे पूर्व नेपाल, मालदीव और कई अफ्रीकी देशों को खाद्यान्न संकट से बाहर निकाला है और पूरे विश्व समुदाय को राहत प्रदान किया। लेकिन चलिए अब आपको हम बीते समय की बात बताते हैं, तो सुनिए। उन्नीस सौ पैंसठ में पाकिस्तान और भारत से युद्ध हुआ था, जिसके बाद उन्नीस सौ पैंसठ में देश में भूखमरी की बड़ी समस्या बन गई थी और उस दौर में america ने घटिया क्वालिटी का पीएम अड़तालीस गेहूं का आयात होता था। प्रधानमंत्री शास्त्री जी को america से धमकी दी गई थी, अगर युद्ध नहीं रुकता है तो गेहूं का देना बंद कर दिया जाएगा। जिसके बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने दो टूक कह दिया था कि गेहूं देना बंद कर दीजिए। इस दो टूक के कुछ दिनों बाद अमेरिकी अधिकारियों ने बयान दिया था कि अगर america ने गेहूं देना बंद कर दिया तो भारत के लोग भूखे मर जाएंगे। लेकिन शास्त्री जी ने इस बयान का और भी करारा जवाब america को दिया था। उन्होंने कहा था कि हम बिना गेहूं के भूखे मरे या बहुत खा के मरे, आपको क्या तकलीफ है? हमें भूखे मरना पसंद होगा, बशर्ते सड़ा गेहूं खाकर नहीं। इसके साथ ही उन्होंने america से गेहूं लेने से भी साफ इनकार कर दिया था। जब भारत पाकिस्तान का युद्ध चल रहा था तब देश में वित्तीय संकट था।
शास्त्री जी ने दिल्ली के रामलीला मैदान में लोगों से अपील की थी कि पाकिस्तान से युद्ध चल रहा है, ऐसे हालात में देश को पैसे की बहुत जरूरत है। मैं आप सब लोगों से अपील करता हूं कि आप लोग फालतू खर्च बंद करें। लेकिन आज के दौर वही भारत पूरी दुनिया का पेट भरने को तैयार है।